हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे Gulf Cooperation council की। आ, दोस्तों Gulf Cooperation council एक एक ऐसी काउंसिल है, ये एक ऐसी इंटर गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है जैसे कि दी यूरोपियन यूनियन है, जैसे कि ईयू है। ईयू और Gulf Cooperation council बिल्कुल सिमिलर वे में काम करती हैं। जैसे कि ईयू मेंबर स्टेट्स जो हैं, ईयू के अंदर में जितने भी मेंबर स्टेट्स हैं पूरे यूरोप के अंदर, उनके जो लोग हैं वो फ्री मूवमेंट कर सकते हैं इधर से उधर कहीं भी। और दूसरी चीज़ उनको क्या होता है कि उनको एक से एक ईयू मेंबर कंट्री जर्मनी या यूके से या यूके, अब तो यूके नहीं रहा ईयू के अंदर ब्रेक्सिट होने के बाद, लेकिन जो लेट्स सपोज जर्मनी फ्रांस से, फ्रांस के लोग इटली से, इटली के लोग सर्बिया से, सर्बिया के लोग स्पेन से, स्पेन के लोग मोरक्को से, मतलब वो कर सकते हैं ट्रेड, वो भी विदाउट टैक्सेस, और मूवमेंट भी कर सकते हैं विदाउट वीज़ा के इधर से उधर वो। तो इसी तरीके से Gulf Cooperation council में भी सिक्स कंट्रीज़ आती हैं, जैसे कि Saudi Arabia, Qatar, Kuwait, Bahrain, Oman और United Arab Emirates. तो इन कंट्रीज़ के जो आ, लोग हैं वो फ्री मूवमेंट कर सकते हैं एक जगह से दूसरी जगह, दूसरी कंट्री के अंदर, और विदाउट टैक्सेस के ये अपनी गुड्स एंड सर्विसेज के बिजनेस भी कर सकते हैं, मतलब गुड्स एंड सर्विसेज की मूवमेंट भी साथ में हो सकती है। तो ये इसका एक फ़ायदा होता है। तो एक तरीके से इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल यूनियन है जो कि सिक्स कंट्रीज़ को मिडल ईस्ट की कवर करती है। 1981 में ट्वेंटी फिफ्थ मई को इसका जो है एग्जिस्टेंस में एग्जिस्ट हुई थी, एग्जिस्टेंस इसका शुरू हुआ था। और पॉपुलेशन इसकी है आ, करीबन छः करोड़ पचपन लाख छः हज़ार नौ सौ अट्ठावन लोग, मतलब ये अप्रोक्सीमेटली है, मतलब साढ़े छः करोड़ के आसपास पॉपुलेशन है इन सारे सिक्स मेंबर कंट्रीज़ की। और इसका एरिया है छब्बीस लाख तिहत्तर हज़ार छब्बीस लाख तिहत्तर हज़ार एक सौ आठ किलोमीटर स्क्वायर का। एच डी I इसका बहुत अच्छा है क्योंकि ये सारी रिच ऑयल रिच कंट्रीज़ हैं, तो इनमें एच डी I बहुत अच्छा है, ज़ीरो पॉइंट एट फोर ज़ीरो है, जो कि हमारे इंडिया के केरला और तमिलनाडु से भी ज़्यादा है। ऑफिशियल लैंग्वेज है कि अरबिक है। लाइफ एक्सपेक्टेंसी यहाँ पर सेवेंटी सेवन ईयर्स रहती है, सत्तर साल अमूमन लोग जीते हैं यहाँ पर नॉर्मली। तो और इसकी जो नॉमिनल जो जीडीपी है वो 1.6 ट्रिलियन डॉलर है, जो कि बहुत ज़्यादा है दोस्तों। मतलब यहाँ पर कैपिटा इनकम बहुत ज़्यादा है, इसी वजह से यहाँ का ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स भी बहुत अच्छा है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, और मैं प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आप इस तरह के और वीडियोस चाहते हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए हमारे चैनल को मेरे नेटवर्क के अंदर, और लाइक कीजिएगा हमारे वीडियोस को। बस दोस्तों इतना ही आज के लिए। आप सब लोग का बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू.